सो हे गाइस कैसे हो आप सब लोग? वेलकम टू कोड सिक्स जहाँ पे हम बात करते हैं सारी क्रेजी मशीन्स के बारे में। उसी तरह आज हम बात करेंगे इस Renault kwid के बारे में, जो कि Alto 800 की मेन कॉम्पिटिटर है। तो देखो, आज की वीडियो बिल्कुल सीरियसली रखूंगा, कोई हंसी मजाक नहीं, कोई हरामखोरी नहीं, सिंपल कट टू कट हम बातें करेंगे, ठीक है? तो चलिए।
चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ।
और ये इसका टॉप मॉडल है, मतलब RXT ऑप्शनल ऑटोमेटिक में, मतलब यहाँ पर आपको 5 स्पीड का AMT gear box मिलेगा। और मुझे लगता है कई मामलों में ये गाड़ी Alto 800 से आगे निकल जाती है, क्योंकि यहाँ पे अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलता है, टायर आपको ज़्यादा बड़े यहाँ पे मिल जाते हैं, बूट स्पेस यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है, आठ सौ सी सी, हज़ार सी सी दोनों इंजन ऑप्शन में ये गाड़ी आती है, ऑटोमेटिक का ऑप्शन मिल जाता है, डी आर एल्स आपको मिल जाते हैं। गाड़ी काफ़ी वाइड है तो अंदर आपको जो कैबिन स्पेस है ऑल्टो के मुकाबले थोड़ी अच्छी मिल जाती है और लुक भी यहाँ पर थोड़े अच्छे हैं। तो ये वो चीज़ें जो इस कार को ऑल्टो से आगे निकालती है। और प्राइसिंग अगर बात करें तो इसका जो बेस मॉडल है उसका आपको जो एक्स शोरूम प्राइस है वो आपको साढ़े चार लाख रुपए के आसपास पड़ जाता है। और ये जो मॉडल है टॉप मॉडल, इसका आपको जो ऑन रोड प्राइस है वो पड़ जाता है अराउंड साढ़े छः लाख रुपए के आसपास। अगर आपको इसके प्राइस से रिलेटेड या फिर एक्सेसरीज या फिर किसी और गाड़ी के बारे में कुछ और जानना है तो इनका जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप इनको कॉन्टैक्ट करो, ये आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे। एक मेन चीज़ और देखो, इतनी भागा दौड़ी करके आपके लिए मैं इतनी सारी वीडियोस लेके आता हूँ, इतना कॉन्टेंट लेके आता हूँ, देखो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है, क्यों आपको भी पता है ना कि भागा दौड़ी तो लगती है।
बात तो सही है। <laughs> दौड़ना तो पड़ता है।
तो प्लीज मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, नीचे जो लाल बटन है उसको जरूर दबाओ और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी जरूर दबाओ। तो फिर से हम गाड़ी की तरफ को वापस आते हैं। तो फ्रंट से गाड़ी का जो लुक है कुछ इस तरह से आपको दिखेगा, मतलब थोड़ा एक बल्कि टाइप का लुक यहाँ पर मिल जाता है। और यहाँ पे से बता कह रहा था एलईडी डीआरएल्स आपको मिल जाएंगे, उन्हीं के पीछे आपको जो इंडिकेटर्स हैं वो मिल जाते हैं। काफ़ी बड़े यहाँ पर हेडलैम्प मिलेंगे, तो इनका जो फोकस है वो अच्छा मिल जाता है, तो नाइट में आपको थोड़ी जो विजिबिलिटी है अच्छी मिल जाएगी। बाकी ग्रिल में थोड़ा सा क्रोम ट्रीटमेंट आपको मिलता है। ऑटोमेटिक ऑप्शन खाली आपको हज़ार सीसी मिलेगा, बाकी ये आपको आठ सौ सीसी मिल जाती है। पावर फिगर हैं वो भी अच्छे हैं, बॉडी वेट थोड़ा लाइट है जिस वजह से आपको माइलेज भी अच्छा मिल जाता है। 22 का माइलेज यहाँ पे कंपनी क्लेम करती है, तो काफ़ी ईजिली आप इस कार से शहर के अंदर चौदह तक का माइलेज निकाल लेंगे और हाईवेज में गाड़ी आपको 20 प्लस का माइलेज दे देगी। बाकी जो पावर फिगर्स हैं वो आपकी स्क्रीन में आ रहे होंगे, आप इसे चेकआउट कर सकते हो पॉज करके। साइड की तरफ को चलें तो यहाँ पर आपको एक एडवांटेज मिलता है कि यहाँ पर आपको 14 इंच के स्टील रिम मिल जाएंगे। अगर मैं ऑल्टो की बात करूँ तो वहाँ पर आपको 12 इंच के स्टील रिम मिलते हैं, तो टायर साइज का काफ़ी फ़र्क है, तो कंफर्ट आपको बहुत अच्छा मिल जाएगा। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलेंगे, पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। और यहाँ पर आपको 185 mm का ग्राउंड क्लियरेंस है, जो कि बहुत अच्छा है इस गाड़ी के हिसाब से। तो शहर के अंदर आपको जो गड्ढे वड्ढे हो गए या फिर पॉट होल्स हो गए, उनकी टेंशन यहाँ पे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी यहाँ पर आपको सेंटर लॉकिंग का ऑप्शन मिल जाता है। गाड़ी की चाबी दिखाऊं तो कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको कार की की मिलती है, नॉर्मल सी रिमोट की मिलेगी जिसमें आपको लॉक अनलॉक का बटन मिल जाता है, ठीक है। बाकी इसमें आपको 28 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। कुछ लोग कहेंगे इसमें कैपेसिटी कम मिली, लेकिन आपको माइलेज भी यहाँ पर बहुत अच्छा मिल रहा है, तो बैलेंस यहाँ पर आपको अच्छा मिल जाएगा।
बाकी पीछे का जो लुक है कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ पर आपको इस मॉडल में कैमरा मिल जाता है इस तरह से, kwid के लोगों के नीचे यहाँ पर इस तरह से, और पीछे आपको तीन पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको हेलोजन में हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, दोनों तरफ रिफ्लेक्टर्स मिल जाएंगे, ऊपर आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है। और बूट को खोलने के यहाँ पे आपको दो ऑप्शन है, या तो चाबी लगा के यहीं से ओपन कर सकते हो या फिर आपको अंदर ड्राइवर साइड में एक ऑप्शन मिल जाएगा। और इसमें आपको बूट स्पेस भी अच्छी मिल जाती है। यहाँ पर आपको 280 लीटर की बूट स्पेस है, जो कि बहुत बढ़िया स्पेसिंग है। तो काफ़ी सारा स्टफ आप यहाँ पे कैरी कर सकते हो। ऊप्स, खैर छोड़िए। तो और अगर,
ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा।
अगर मैं ऑल्टो से कंपेयर करूँ तो वहाँ पर आपको 177 की बूट स्पेस मिलती है, तो यहाँ पे तो आपको काफ़ी अच्छी अमाउंट में स्पेसिंग मिल रही है। और अगर आपको और स्पेसिंग चाहिए तो सेकेंड रो सीट को आप फोल्ड कर सकते हो, तो वहाँ पर आपको बहुत आराम से 350 लीटर की बूट स्पेस मिल जाएगी। तो देखा जाए तो प्रैक्टिकल फीचर्स यहाँ पर आपको इस गाड़ी में बहुत अच्छे मिल जाते हैं। कैमरा आपको मिल रहा है, पार्किंग सेंसर्स मिल रहे हैं, बड़े आपको टायर्स मिल जाते हैं, बूट स्पेस आपको अच्छी मिल जा रही है, तो गाड़ी बाहर से दिखने में अच्छी है। अब अगर इंटीरियर की तरफ को चलते हैं, तो गाड़ी लॉक है अभी,
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना।
हाँ ये रहा, हाँ तो अब गाड़ी अनलॉक हो चुकी है। तो कुछ इस तरह से इसका जो डैशबोर्ड है वो आपको दिखेगा। डैशबोर्ड दिखने में थोड़ा अच्छा लगता है, मॉडर्न टाइप की फीलिंग यहाँ पे मिल जाएगी आपको। और जो इसकी सीट्स हैं वो कुछ इस तरह से दिखती है, फैब्रिक सीट्स आपको मिलेंगी। इसमें थोड़ा सा देखें जो रेड ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन दे रखा है, ये जो साइड में आपको रेड कलर की स्टिचिंग्स मिल जाएंगी, इस वजह से सीट का लुक है थोड़ा अच्छा लग रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे एक मेन बात है, इस गाड़ी का जो ऑटोमेटिक का ऑप्शन दे रखा है ना, उसमें मुझे ये बात बड़ी अच्छी लगती है कि यहाँ पर आपको कोई गियर नॉब नहीं मिलेगा, इस तरह से डायल मिलता है। जैसे न्यूट्रल में कर रखा है, यहाँ पे अगर आर कर दोगे इस तरह से तो गाड़ी रिवर्स में आ जाएगी, बाकी ड्राइव मोड हो गया। तो ये जो चीज़ है ना बड़ी यूनिक से लगी, इस तरह की चीज़ आपको देखेंगे तो इस सेगमेंट में कोई भी गाड़ी नहीं दिखती। बाकी स्टीयरिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। माउंटेड कंट्रोल्स तो यहाँ पर आपको नहीं मिलते, लेकिन स्टीयरिंग व्हील दिखने में अच्छा लगता है। थोड़ी सी यहाँ पर आपको जो पियानो फिनिशिंग है वो मिल जाएगी। गाड़ी को एक बार ऑन करता हूँ।
क्या कर रहा है यार तू, मजाक है क्या?
तो गाड़ी अभी स्टार्ट नहीं हो रही है, लगता है अभी मूड में नहीं है, पर खैर कोई नहीं। यहाँ पर आपको वाइपर से कंट्रोल है, यहाँ पर आपको लाइट के कंट्रोल मिल जाते हैं। और यहाँ पर देखेंगे तो ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये ओ को एडजस्ट करने के और फोल्ड करने के कंट्रोल है। तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओ मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर बेसिक सा आपको स्पीडोमीटर मिलता है, यहाँ पर गाड़ी का आरपीएम हो गया, बीच में आपको ट्रिप मीटर होता है जो आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन शो करेगा, गाड़ी में फ्यूल कितना है, गाड़ी की स्पीड, ट्रिप ए ट्रिप बी, मतलब जो बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है ना वो यहाँ पर आपको मिल जाती है। हाँ, यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ी टच स्क्रीन मिल जाती है जो कि एंड्रॉयड एप्पल दोनों को सपोर्ट करती है। ये मुझे चीज़ बहुत बढ़िया लगी। इसके साइड में आपको पूरा यहाँ पे जो पियानो फिनिशिंग ये दे रखी है, तो काफ़ी अच्छा, मतलब थोड़ा ना एक अच्छा प्रीमियम लुक यहाँ पर मिल जाएगा आपको। और यहाँ डोर को लॉक अनलॉक करने का बटन मिल जाता है, पावर विंडो के कंट्रोल्स भी आपको यहीं पे मिल जाएगी। हाँ, मैनुअल एसी आपको मिलता है, बाकी 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिलेगा, ऑक्स मिलेगा, यूएसबी आपको मिलता है, फ़ोन रखने के लिए स्पेसिंग है, दो छोटे कप्स तो नहीं आ पाएंगे, पता नहीं कुछ होल्ड करने के लिए स्पेसिंग मिल जाती है। बाकी यूनिक सा यहाँ पे आपको गियर नॉब मिल जाएगा या फिर डायल इसको आप कह सकते हैं। और यहाँ पे kwid लिखा हुआ मिलता है। और ग्लव बॉक्स का साइज एक्चुअल में काफ़ी अच्छा, काफ़ी डीप है, तो इसके अंदर स्पेसिंग ना आपको बहुत अच्छी मिलेगी। मतलब आप देख रहे हो, मतलब बहुत डीप है, पूरा हाथ आपका अंदर चले जाएगा। अगर सेफ्टी की बात कर लूँ तो यहाँ पर आपको टू एयरबैग्स मिल जाते हैं ड्राइवर और को ड्राइवर के लिए। बाकी बेसिक सा वही आपको A B S, E B D जो फीचर्स होते हैं सेफ्टी के लिए वो आपको मिल जाएंगे। और गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी भी डिसेंट है, पर खैर ऑल्टो की भी डिसेंट है। बाकी ऊपर देखोगे तो यहाँ पे कोई आपको ऑप्शन नहीं मिलता और को ड्राइवर साइड भी आपको कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। हाँ, लाइट मिल जाती है आपको फ्रंट में, वो आपको हेलोजन में मिलेगी। और स्पीकर्स की बात करूं तो अगर आपको देख के लगता है यहाँ पे स्पीकर्स नहीं मिल रहे आपको, ना डोर में दिख रहे, कहीं नहीं दिख रहे, तो आप अंधे हो, क्योंकि जो स्पीकर की प्लेसमेंट है वो आपको डैशबोर्ड में मिलती है इस तरह से।
अबे साले।
दो स्पीकर्स आपको मिलेंगे। तो इसकी म्यूजिक क्वालिटी कभी फ्यूचर में जानेंगे क्योंकि गाड़ी अभी स्टार्ट नहीं हो रही है तो वो हम नहीं जान पाएंगे अभी। और सीटिंग कंफर्ट की बात करूं तो वो भी डिसेंट है, मतलब डिसेंट आपको अंदर सपोर्ट मिल जाता है, बैक सपोर्ट आपको थोड़ा अच्छा मिल जाएगा। हेड सपोर्ट को मैं डिसेंट कहूँगा क्योंकि ज़्यादा लंबे नहीं है और एडजस्टेबल भी नहीं है, तो लंबे लोगों को इस गाड़ी में क्या है जो सीटिंग कंफर्ट है वो डिसेंट मिलेगा। जिनकी हाइट छोटी है, पाँच फीट पाँच हो गई ऐसी जिनकी हाइट है, उनको यहाँ पे अच्छा कंफर्ट मिल जाएगा। हेडरूम स्पेस भी यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है। बाकी हर जगह आपको हार्ड प्लास्टिक मिल जाएगा, प्लास्टिक की क्वालिटी भी ठीक है। तो फ्रंट जो सीट थी वो हमने देख ली है और ड्राइवर सीट भी मैंने अपनी पोजीशन के हिसाब से एडजस्ट कर ली है। अब पीछे की सीट में चलते हैं ज़रा, तो पीछे का व्यू दिखाऊं, कुछ इस तरह से व्यू है पीछे का, वो आपको दिखेगा। सीट्स वैसे एक्चुअल में काफ़ी अच्छी लग रही है, मतलब डिज़ाइन और जो कलर चॉइस है ना वो मुझे बहुत बढ़िया लगी। और कंफर्ट की बात करें तो एक्चुअल में पीछे भी कंफर्ट ठीक है, अच्छा है। चार लोग तो यहाँ पे बहुत आराम से बैठ जाएंगे। जो तीसरा बंदा होगा ना पीछे बैठेगा उसको थोड़ा सा पैरों को स्क्वीज़ करना पड़ेगा, तब जाके मेरे ऐसे यहाँ पे दो बंदे बैठ पाएंगे। तो चार लोगों के हिसाब से यहाँ पे सीटिंग कंफर्ट तो अच्छा है। पांचवें बंदे को, मतलब जब पांच लोग बैठेंगे तो पीछे यहाँ पे बंदों को थोड़ा सा एडजस्ट होके बैठना पड़ेगा। और पीछे की तरफ से जो फ्रंट का व्यू है वो कुछ इस तरह से दिखेगा, मतलब देखा है काफ़ी मॉडर्न लुक यहाँ पे मिल रहा है। ऑल्टो से तो काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पे लगा मुझे। ब्लैक कलर से थोड़ा मतलब ना जो स्पोर्टी वाला, जो प्रीमियम वाला जो फील है वो मिल जाएगा आपको।
बाकी पीछे भी आपको पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाते हैं। बाकी कोई एडिशनल आपको स्पेसिंग नहीं मिलती, ना ही वाटर बॉटल होल्डर मिलता है, बस एक पावर विंडो का ऑप्शन मिलेगा आपको। और ना ही पीछे आपको सीट में पॉकेट्स मिलती है ऐसे कुछ। लेकिन ठीक है यार मतलब जो बजट एक मतलब कॉम्पैक्ट हैचबैक है तो उस हिसाब से आपको चीज़ें अच्छी मिल जा रही है टच स्क्रीन मिल रही है कैमरा आपको मिल रहा है पावर विंडोज़ आपको मिल जाती है ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है माइलेज ये गाड़ी आपको अच्छे दे रही है। तो मतलब जितनी मतलब जो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं ना, वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं, जो कि मेन है। तो उसमें ये गाड़ी काफ़ी आगे निकल जा रही है। बाकी प्राइसिंग तो मैंने आपको इस कार का बता ही दिया तो अगर आपको अभी भी कोई और चीज़ जाननी है तो इनका नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, वहाँ पर मैं आपको तमीज़ से रिप्लाई ज़रूर करूँगा। सो मेक श्योर कि कमेंट करना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ बहुत जल्द आपको एक और नई क्रेजी मशीन के साथ। तब तक के लिए stay legal but drive fast.